Hello my dear learner, welcome in Sky Classes. इस वीडियो में हम TGT biology के previous year question paper को सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि ये question paper है हमारा प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक चयन परीक्षा 2010 का जीव विज्ञान सब्जेक्ट का, और यहाँ पर हम व्याख्यात्मक हल प्रश्न पत्र देखने वाले हैं। मतलब हर एक क्वेश्चंस के बारे में जो स्पेसिफिक डिटेल होगी वो भी समझेंगे और क्वेश्चंस के आंसर भी समझेंगे। So let's start the video. First question यहाँ पर अगर हम देखें, the structure of ribosome consist of. अगर हम यहाँ पर बात करें कि राइबोसोम जो है उसमें क्या-क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, तो बहुत ही पहला क्वेश्चन ही सेल ऑर्गेनेल से, सेल बायोलॉजी से और इजी है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का जो हमारा राइट ऑप्शन होना चाहिए, पहले ऑप्शन रीड कर लेते हैं, DNA and protein, RNA and protein, RNA and amino acid या आरएनए एंड डीएनए। तो एग्जैक्टली यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा, RNA and protein. Okay, question number two है यहाँ पर, polytene chromosome is first observe in. Polytene chromosome को सबसे पहले किन में ऑब्जर्व किया गया? हाउस फ्लाई में, हनी बी में, ड्रोसोफिला में या नन ऑफ दीज में। तो एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ना तो हाउस फ्लाई ही करेक्ट है, ना ड्रोसोफिला और ना ही honey bee. Okay, question number third है यहाँ पर, which hormone is secreted by the testis. तो हम जानते हैं मेल हार्मोन हमारा होता है टेस्टोस्टेरोन, जो कि रिलीज होगा यहाँ, और ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस आर. तो आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस क्या होती हैं? यहाँ ऑप्शन पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, हम बोलेंगे ऑप्शन नंबर फोर जो है हमारा डक्टलेस ग्लैंड इन पैंक्रियाज, वो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। देन है यहाँ पर question number fifth, which one of the following is a female sex hormone. तो अगर हम फीमेल सेक्स हार्मोन की बात करें तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा करेक्ट होगा, एस्ट्रोडियोल, क्योंकि इसे ही हम एस्ट्रोजन बोलते हैं और ये हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। और एक बात, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको जो भी आगे previous year question paper हैं या सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी थिंग्स हैं वो आपको प्रॉपर टाइम पे मिलती रहें, तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number six. Question number six अगर हम देखें तो यहाँ पर है क्रिस्टी हेल्प्स इन। जो क्रिस्टी है आप जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होती है और वो किस प्रोसेस में हेल्प करती है, तो ये फोटोसिंथेसिस में हेल्प करती है, रेस्पिरेशन में हेल्प करती है, फोटो ऑक्सीडेशन में या फिर ट्रांसपिरेशन में। तो हमारा ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा, रेस्पिरेशन में हेल्प करती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पर, stages of the life story of liver fluke which infect the primary host is. Larva से बहुत से क्वेश्चन आते हैं, हमेशा आते हैं, और ये भी लार्वा से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। तो ऑप्शन अगर देखें तो रेडिया, सर्केरिया, मिरासीडियम या फिर रैप्डिटी फॉर्म लार्वा। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number two, cercaria larva जो होता है वो प्राइमरी होस्ट को इन्फेक्ट करता है। क्वेश्चन नंबर एट है यहाँ पर, which one of the following is the bisexual animal, मतलब ऐसा कौन सा एनिमल है इनमें से जिसके पास दो सेक्स प्रेजेंट होता है। तो लीच है, एस्केरिस है, हनी बी एंड हाउस फ्लाई। तो लीच हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पर जो एनिलिडा पाइलम से रिलेटेड ऑर्गेनिज्म होता है वो हर्माफ्रोडाइट ही होते हैं और बाइसेक्सुअल ही होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, testis occur in earthworm in the segments. Earthworm से क्वेश्चन आ गया यहाँ पर कि जो टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं वो किन सेगमेंट्स में प्रेजेंट होते हैं, तो वो ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा जो कि राइट ऑप्शन होगा टेन एंड अलेवन सेगमेंट में। क्वेश्चन नंबर टेन है, metamorphosis in cockroach is regulated mainly by. Metamorphosis की प्रोसेस जो है वो रेगुलेटेड की जाती है मेनली यहाँ पर अगर हम बात करें तो कॉर्पोरा कार्डियका या प्रो प्रोथैरेसिक ग्लैंड या फिर यहाँ पर है कॉर्पोरा एलाटा या फिर ब्रेन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट हो जाएगा, कॉर्पोरा एलाटा के थ्रू यहाँ पर मेटामॉर्फोसिस कॉकरोच में रेगुलेट की जाती है। क्वेश्चन नंबर अलेवन है यहाँ पर, in which of the following national parks lion is being preserve. तो कौन सा ऐसा नेशनल पार्क है जहाँ पर लॉयन को प्रिजर्व किया गया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अलेवन की अगर हम बात करें तो बिल्कुल इजी है, एशियाटिक लॉयन आप जानते हैं गिरी नेशनल पार्क में प्रिजर्व किए जाते हैं, तो यहाँ ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, follicle stimulating hormone is produced by. अब जो एफ एस एच है वो कहाँ से रिलीज होता है, hypothalamus, anterior pituitary gland, posterior pituitary gland या middle lobe of pituitary gland. तो हम सब जानते हैं कि जो एफ एस एच हार्मोन होता है वो रिलीज होता है एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से। मैंने ट्रिक भी बनाई है चैनल पे, आपको ट्रिक प्लेलिस्ट में आपको मिल भी जाएगा, जहाँ पर पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज़ होने वाले हार्मोन आपको एंटीरियर पिट्यूटरी से इवन रिलीज़ होने वाले हार्मोन आपको ट्रिक से याद हो जाएंगे, तो वो ट्रिक आप वहाँ पर वॉच कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, देखते हैं यहाँ पर थर्टीन क्वेश्चन यहाँ पर मेंशन है, pyruvic acid before combining with oxaloacetic acid of citric acid cycle becomes. तो यहाँ पर अगर हम बोलें पायरुविक एसिड से रिलेटेड जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है थर्टीन क्वेश्चन, अगर इनके ऑप्शन रीड करें तो ऑप्शन नंबर वन है lactic acid, option number two है यहाँ पर एसिटो एसिटिक एसिड, सी है यहाँ पर सिसेकोनेटिक एसिड और डी है एसिटिल को एंजाइम ए। तो यहाँ पर हमारा एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड और सिट्रिक एसिड साइकिल है वो एसिटिल कोएंजाइम ए से स्टार्ट होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, regeneration in hydra occur by, जो रीजनरेशन की प्रोसेस होती है हाइड्रा में वो अकर होती है एपीमॉर्फोसिस, मॉर्फोजेनेसिस, मॉर्फोलैक्सिस या फिर एपीमॉर्फोसिस एंड मॉर्फोजेनेसिस। तो क्वेश्चन नंबर अगर हम यहाँ पर 14 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 14 का हमारा जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसे कि हम बोलते हैं मोरफोलैक्सिस से। ओके, तो जो रीजनरेशन की प्रोसेस होती है वो मॉर्फोलैक्सिस के थ्रू होती है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है यहाँ पर, फर्स्ट मैमल अपीयर्ड इन, जो फर्स्ट मैमल है वो ऐसा कौन सा ईरा था जिसमें वो अपीयर या इवन पीरियड पूछा है इन्होंने, तो किस पीरियड में अपीयर होना शुरू हुए थे, तो ऑप्शन नंबर बी होगा, ट्राइएसिक पीरियड था हमारा। ऐसे ही हम कॉर्डेट ऑर्गेनिज्म के लिए सीनोजोइक एरा बोलते हैं, और यहाँ पर पीरियड की अगर बात करें मैमल्स की तो वो ट्राइएसिक पीरियड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 है यहाँ पर, the second cranial nerve of frog is, जो सेकेंड क्रेनियल नर्व्स होती है फ्रॉग में उसे हम क्या बोलते हैं, तो ऑप्शन अगर रीड करें तो trochlear nerve, optic nerve, auditory nerve, vagus nerve, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट हो जाएगा, ऑप्टिक नर्व। बहुत बार फ्रॉग से इवन क्वेश्चन पूछे गए हैं और नंबर्स में ही रहते हैं, तो कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, fertilizin is a chemical substance produced from, जो फर्टिलाइजिन सब्सटेंस होता है वो रिलीज होता है, कहाँ से प्रोड्यूस होता है, तो acrosome, polar bodies, mature egg या मिडिल पार्ट ऑफ स्पर्म। तो एग्जैक्टली ये मैच्योर एग से रिलीज होता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन सब्सटेंस होते हैं जो कि अट्रैक्शन के लिए इसेंशियल होते हैं स्पर्म और एग के। तो यहाँ पर मैच्योर एग हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। इन सब के वीडियोज़ हैं, आप चाहें तो वॉच कर सकते हैं चैनल पे, जहाँ पर डिटेल स्टडी कराई गई है। ओके, क्वेश्चन नंबर 18 है, the book origin of species was published in, तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज आप जानते हैं डार्विन जी की बुक है, और इसे जो पब्लिश किया गया था उसका ईयर पूछा है आपसे, मतलब कुछ ना कुछ करके मतलब पूछना ही है इनको। तो यहाँ पर 1859, ओके, तो ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, according to neo Darwinism which one is responsible for evolution of organism. अगर हम नियो डार्विनिज्म की बात करें तो mutation theory, natural selection, natural selection तो डार्विन जी की थ्योरी थी, म्यूटेशन ह्यूगो डी व्रीज की थ्योरी थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा क्योंकि बोथ ऑफ दीज, इन दोनों लोगों के कॉन्सेप्ट हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर option number 3 both of these हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, which of the following fetal membrane Functions as embryonic urinary bladder. अब एम्ब्रियोनिक यूरिनरी ब्लैडर का जो वर्क करती है हमारी मेम्ब्रेन, उसे हम बोलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं एलेंटॉइस। ओके, तो एमनियन, कोरियन, एलेंटॉइस, यॉक सैक सब प्रेजेंट होती हैं, बट यहाँ पर जो एलेंटॉइस होती है ना वो एज ए एक्सक्रीटरी वर्क करती है। तो ऑप्शन नंबर वन हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है यहाँ पर, अ काइटिनस एक्सोस्केलेटन अकर इन, जो काइटिनस एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है किन ऑर्गेनिज्म में होता है? बर्ड में होता है, इंसेक्ट में होता है, फिशेज में होता है, मैमल्स में होता है। तो आप जानते हैं जो काइटिनस एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है वो प्रेजेंट होता है इंसेक्ट में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, which one of the following is non parasitic animal? Mosquito, tapeworm, sea anemone या लीच। अब इनमें से कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो पैरासिटिक नहीं होता है? तो बिल्कुल हम जानते हैं सी एनिमोन जो हमारा होता है उसे हम बोलते हैं। आप लोगों को कमेंट सेक्शन में मुझे बताना होगा सी एनिमोन का स्पेसिफिक नेम क्या है, है ना, सेकंड नेम क्या है, बताइएगा आप लोग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, conjugation in paramecium involves exchange of, जो कॉन्जुगेशन इन पैरामीशियम है वो इन्वॉल्व करता है एक्सचेंज ऑफ। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में अगर हम ऑप्शन रीड करें तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है माइक्रोन्यूक्लियाई, सेकंड है मेगा न्यूक्लियाई और थर्ड है both of these and D है नन ऑफ दीज। तो कौन सा करेक्ट होगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, माइक्रोन्यूक्लियाई, जो कॉन्जुगेशन के प्रोसेस पैरामीशियम में होती है। आप जानते हैं दो न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, माइक्रो मैक्रो या मेगा भी कह सकते हैं, तो ये हो जाएगा option number one correct. Twenty four question है, main excretory product in birds and reptiles. तो बर्ड्स और रेप्टाइल्स आप जानते हैं बहुत कम वाटर लेते हैं और वाटर के बेस पे हम ऑर्गेनिज्म को यूरियोटेलिक, यूरिकोटेलिक और अमीनोटेलिक में डिविजिबल करते हैं। तो क्योंकि ये ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो बहुत ही लेस वाटर इनके पास होता है, तो इनका जो हमारा मेन एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये कैसे होते हैं ऑर्गेनिज्म, अभी मैंने आपको थ्री टाइप के ऑर्गेनिज्म बताए हैं। तो अगर हम बात करें ट्वेंटी फोर क्वेश्चन के राइट ऑप्शन की, तो एमिनोटेलिक, यूरिकोटेलिक ये चीज़ें आप याद रखेंगे और ताकि आपके माइंड में भी रहे। तो यहाँ पर इनका मेन एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है यूरिक एसिड, तो हमारा ऑप्शन भी जो करेक्ट हो जाएगा वो सेकंड हो जाएगा, ठीक है, यूरिक एसिड होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty five. Twenty five question है यहाँ पर, mammalian kidney serve to excrete, जो मैमेलियन किडनी होती है वो क्या एक्सक्रीट करती है? तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन के अगर ऑप्शन हम रीड करें तो excess salt, urea and excess water. Then उसके बाद सेकंड ऑप्शन है excess salt, water and amino acid. Third option है excess water, urea and amino acid and four है नन ऑफ दिस. तो एग्जैक्टली जो मैमल्स होते हैं वो excess salt, urea and excess water release करते हैं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, which one of the following is an egg laying mammal. कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो एग लेता देता है? जानते हैं आप मैमल्स तो वैसे वीवीपेरस होते हैं ना, तो मतलब ये तो यंग वंस को बर्थ देते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? Mongoose, whale, platypus and mole. तो ये हो गया बच्चों वाला क्वेश्चन और प्लेटिपस हो जाएगा right option. Question number twenty seven है, a coral reef lying close to the shore of some volcanic island is known as. तो ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन भी बहुत ही इजी है, कोरल रीफ से रिलेटेड है। तो यहाँ पर जो हमारा फोर्थ ऑप्शन है, है ना, फ्रिंगिंग रीफ जो हो जाएगा वो करेक्ट ऑप्शन होगा। ग्रेट बैरियर रीफ आप जानते ही हैं ऑस्ट्रेलिया में प्रेजेंट है, ठीक है। मोस्टली जो आइसलैंड्स हैं वो भी कुछ कोरल से बनते हैं। इंडिया में भी है एक हमारा लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार में कौन सा है, अगर आपको पता हो तो ऑप्शन मतलब कमेंट करके बताइएगा। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, फ्लेम सेल्स आर, जो फ्लेम सेल्स होती हैं आपको पता ही होगा ज्वाला कोशिकाएं इन्हें हिंदी में बोलते हैं। तो फ्लेम सेल्स जो प्रेजेंट होती हैं वो as a excretory organ work करती हैं। नाम देख के लगता है आपको कि हाँ ये इन्फ्लामेटरी होंगी या फिर डिफेंस में यूज़ की जाती होंगी, but it's use as a excretory organ. Next question number twenty nine है यहाँ पर, Ephyra larva is found in the life cycle of. मैंने अभी बोला था कि लार्वा से बहुत से क्वेश्चन आते हैं और इका और यहाँ पर अगर इफायरा लार्वा की हम बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा करेक्ट है यहाँ पर, ऑरीलिया। ओके, तो ऑरीलिया इनका राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, number of peristome teeth is capsule of Funaria is. तो जो पेरिस्टोम टीथ होते हैं हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होते हैं, आपको पता है सिक्सटीन एंड सिक्सटीन, मतलब जैसे ह्यूमन बींग्स में टीथ है ना वैसे ही इनके हैं। तो अबव एंड बिलो साइड में तो ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा, थर्टी टू इनमें प्रेजेंट होता है फ्यूनेरिया में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं यहाँ पर। थर्टी वन क्वेश्चन है, पॉलीमॉर्फिज्म इज सीन इन, जो पॉलीमॉर्फिज्म की प्रोसेस है वो हम किन में देखते हैं? सेलेंट्रेटा में, एनिलिडा में, ऑर्थ्रोपोडा में या इकाइनोडर्माटा में। तो फिर से वही फर्स्ट ऑप्शन ही है हमारा करेक्ट, सीलेंट्रेटा। थर्टी टू क्वेश्चन है, syncytial epidermis is found in, जो सिनकाइटियल एपिडर्मिस होती है वो किन ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होती है? तो आप जाने, अगर देखें यहाँ पर ऑप्शन प्लानेरिया है, एस्कैरिस है, अर्थवॉर्म है या स्टारफिश है। तो एस्कैरिस में प्रेजेंट होती है syncytial epidermis, option number two correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, Java man sorry Java man was discovered by, Java man को सबसे पहले किन्होंने डिस्कवर्ड किया था? तो यहाँ पर अगर ऑप्शन देखें तो डब्ल्यू सी पेई या फिर यूजीन ड्यूबायस ने या डार्विन ने या फिर रॉबर्ट ब्राउन ने। तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा, यूजीनिस ड्यूबोइस ने इन्हें सबसे पहले देखा था, तो ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, metabolic water is a by product of the process.
तो यहाँ पर मेटाबॉलिक वाटर जो होता है वो बाई प्रोडक्ट किसका होता है, डाइजेशन का होता है, एक्सक्रीशन का होता है, मसल्स एक्टिविटी का होता है या टिश्यू रेस्पिरेशन का होता है। तो क्वेश्चन नंबर 34 का हमारा tissue respiration option number 4 correct हो जाएगा। ओके, 35 क्वेश्चन है, which of the following occurs in mitochondria. इनमें से क्या है भाई जो माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। तो ऑप्शंस अगर देखें तो ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोजेनोलिसिस, ये तो लीवर में होता है, ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल या हिस्टोलिसिस ऑफ टिश्यू। बिल्कुल ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा, जो ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल होती है। अभी हम लोगों ने एक क्वेश्चन और इससे रिलेटेड देखा है, तो ये थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 36 है, स्पोरोकार्प ऑफ मार्सिलिया। मार्सिलिया से क्वेश्चन है ये कि मार्सिलिया में जो भी स्पोरोकार्प प्रेजेंट है वो क्या है। तो ऑप्शन अगर पढ़ें तो फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा, हेटेरोस्पोरस होता है। ओके, 37 है यहाँ पर question, a stele without pith is called. Stele से क्वेश्चन जरूर आता है। टेरिडोफाइट्स में मेनली तो टू स्टील है, बट टू स्टील्स के इतने टाइप है ना, और इवन उनके एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं, तो फिर भी यहाँ पर आई स्टील विदाउट पिथ इन्होंने पूछा है। तो मेरी स्टील, प्रोटोस्टील, यू स्टील या डिक्टियो स्टील। तो क्वेश्चन नंबर 37 की अगर हम बात करें कि किनमें पिथ नहीं प्रेजेंट होता है, तो बहुत ही सिंपल टाइप की हमारी होती है, और जिसे कि हम क्या बोलते हैं, प्रोटोस्टील, क्योंकि प्राइमरी टाइप की स्टील है ये। तो यहाँ पर हो जाएगा option number 2 correct. Question number 38 है, which of the following is an aquatic pteridophytes. ये क्वेश्चन भी कई बार आया है। तो लाइकोपोडियम, एजोला, एक्विसिटम या टेरिस। तो क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन, तो बताएं आप लोग, एजोला होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा ना। एजोला से बहुत क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 के बाद 39 क्वेश्चन हम देखते हैं। 39 क्वेश्चन है, which of the following pteridophytes हाँ शो सेकेंडरी ग्रोथ। मतलब देखिए सेकेंडरी ग्रोथ की बात हम करते हैं एक तरीके से डाइकोट प्लांट में करते हैं, एंजियोस्पर्म में करते हैं, बट अब एक्सेप्शन है तो क्वेश्चन है, एक्सेप्शन से क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो लाइकोपोडियम, आइसोटीज, मार्शिलिया या टेरिस। तो यहाँ पर 39 क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो हमारा राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आइसोटीज जो है वो सेकेंडरी ग्रोथ शो करते हैं। एक्सेप्शन से क्वेश्चन जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग है ना वो ज़रूर पूछता है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। क्वेश्चन नंबर 40 है, professor D D Pant has divided gymnosperms in. D D Pant के क्लासिफिकेशन से पूछ लिया इन्होंने, अब यही है कितने क्लासिफिकेशन आप पढ़ेंगे, है ना, पढ़ते ही रहिए क्लासिफिकेशन और ये पूछते रहेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 3 डिवीज़न है इन्होंने डिवाइड किया है मिस्टर डी डी पंत जी ने, मतलब प्रोफेसर डी डी पंत जी ने। तो थ्री डिवीज़न है जिम्नोस्पर्म में, सबके हिसाब से अपना अपना है ना, कोनिफेरल्स, कोई साइकडिल्स, साइकोडोफाइटल्स, तो मतलब ये ऑर्डर हो जाएंगे, इल्स लगा देंगे, बट फाइटा लगा दो तो अपना बन गया ये। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, द बिगेस्ट ब्रायोफाइट्स है, सबसे बड़ा ब्रायोफाइट्स कौन सा है? तो बिल्कुल देखने की ज़रूरत ही नहीं है, डाउसोनिया पे लगाइए और अपना ऑप्शन करेक्ट करिए। तो फोर्टी वन का यहाँ पर अगर हम क्वेश्चन का ऑप्शन देखें तो बी हो जाएगा राइट, सेकंड हो जाएगा राइट। फोर्टी टू है यहाँ पर, in which stem is protostele found. अभी मैंने बोला था कि स्टील से क्वेश्चन आता है। बेसिकली यहाँ पे मैं, मुझे नहीं देखना चाहिए ऑप्शंस को, क्योंकि प्रोटोस्टील की बात अगर हम करें तो वो हमारे लाइकोपोडियम में प्रेजेंट होती है, तो ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। मैं फिर से कह रहा हूँ, stele is the most and most important. हो सकेगा तो मैं एक वीडियो इवन फ्लो चार्ट जो फॉर्म है जिसमें आप कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हो वो मैं शेयर भी कर दूंगा आप लोगों से, तो देख लीजिएगा आप लोग। फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, pteridophytes are known as, pteridophytes को हम क्या बोलते हैं? Vascular cryptogams, amphibians of the king, plant kingdom, phanerogams, cryptogams. तो पहले ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें वैस्कुलर बंडल प्रेजेंट होना शुरू होते हैं, तो यहाँ पर हम इन्हें वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स ही बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, लाइकोपोडियम एक्सिबिट, लाइकोपोडियम से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो लाइकोपोडियम कैसा होता है? हेट्रोस्पोरा स्पोरी होता है, होमोस्पोरी होता है, या हेट्रोस्पोरी होमोस्पोरी दोनों होता है, या नन ऑफ these. तो बिल्कुल होमोस्पोरस होता है ये, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं हम लोग। फोर्टी फाइव क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास, और क्वेश्चन है trabeculae present in the stem of Selaginella is. तो ट्रैबुकुली की अगर हम बात करें तो वो इंडोडर्मिस में प्रेजेंट है, एपिडर्मिस में प्रेजेंट है, पेरिसाइकिल में या कॉर्टेक्स में। तो ए ऑप्शन ही करेक्ट है, इंडोडर्मिस में प्रेजेंट होता है। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है, which is maximum in amount found in chloroplast. Chloroplast में मैक्सिमम अमाउंट्स में क्या प्रेजेंट होता है? Pyruvic carboxylase, hexokinase, R U D P carboxylase, R U D P होता है या आर यू बी पी होता है? ओके, एंड देन uh, उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा नन ऑफ दीज. ओके, तो यहाँ पर फोर्टी सिक्स क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो हमारा ऑप्शन नंबर सी ही करेक्ट होगा, ठीक है, जो यहाँ पर मेंशन आर यू डी पी इन्होंने लिख रखा है, तो वो हमारा हो जाएगा correct option. Question number forty seven है, which plant yields fibre, oil and food for animal. कौन सा ऐसा प्लांट है? रिपीटेड क्वेश्चन है ये। तो फोर्टी सेवन क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सनफ्लावर, जूट, कॉटन या सन हेम्प, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा, कॉटन। ओके, नेक्स्ट है forty eight question, wheat grain is an. Wheat grain क्या होता है? तो फोर्टी एट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो वीट ग्रेन क्या है? फ्रूट है, सीड है, एम्ब्रियो है या ग्लूम है? तो वीट ग्रेन जो हमारे होते हैं, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ा भी है उनकी फैमिली पोएसी, उसके पहले उसे ग्लूमी फेरी में उसका नेम था।
तो यहाँ पर जो हमारा राइट ऑप्शन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए भाई? फ्रूट होना चाहिए ना, कि जो वीट का ग्रेन है वो क्या है, एक फ्रूट है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, वन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है गॉसिपियम हिरिस्टुअम इज. तो जो गॉसिपियम की वैसे तो बहुत सारी स्पीसीज होती हैं, लेकिन यहाँ पर इनके क्वेश्चन की बात करें तो old world crop and diploid, ये बहुत क्वेश्चन आते हैं न्यू वर्ल्ड क्रॉप और ओल्ड वर्ल्ड क्रॉप से। Old world crop and tetraploid या new world crop and diploid, या फिर फोर्थ है new world crop and tetraploid. तो ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, new world crop and tetraploid होता है गॉसिपियम हेरिस्टुअम। ओके, तो ओल्ड वर्ल्ड न्यू वर्ल्ड से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो पूछे जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्टी क्वेश्चन है, the concept of totipotency was given by. Totipotency मतलब आप जानते हैं total potential of a cell, कि वो एक पूरा ऑर्गेनिज्म फॉर्म कर ले इवन। तो ये जो कॉन्सेप्ट है वो किन साइंटिस्ट ने दिया था? स्टीवर्ड ने, हिपोक्रेट्स ने, या हैबल हैबर लैंडुट ने, या डार्विन ने। तो exactly option number C correct हो जाएगा, हैबर लैंडिट ने सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट दिया था टोटीपोटेंसी का। तो इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी क्वेश्चंस की ही बात करने वाला हूँ, क्योंकि वीडियो हो जाएगा लार्ज और आपको नहीं करना है इसे वॉच। तो वन टू फिफ्टी क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में आ, बात की है। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिफ्टी वन क्वेश्चन से हो सकेगा तो टोटल वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन तक, अदरवाइज हंड्रेड तक तो पक्का करा दूंगा, ठीक है। तो आप लोगों को वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, फ्रेंड्स से अपने शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you my learner.